हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर vaibhav srivastava के साथ, और उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा कि हमने कल भी बात किया था आपसे, कल हम लोगों ने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो बैंक, bank of india के क्रेडिट ऑफिसर का आया था, उस टाइम भी ये सारी चीज़ें थी, हम लोगों ने डिस्कस किया था कि आज से आपकी banking awareness की क्लासेस स्टार्ट हो जाएगी एज it is. ठीक है, आपका चार से साढ़े चार आनी डेली आपकी क्लासेस होंगी banking awareness की, एंड फोर थर्टी से फाइव पी एम आपकी क्लास होगी L I C, double A और एडीओ इंश्योरेंस की नेक्स्ट वीकेंड से, नेक्स्ट वीक से। ठीक है, तो आते हैं यार, स्टार्ट करते हैं। सबको भैया नमस्कार, राधे राधे महादेव, और उम्मीद करते हैं आप सभी लोग रेडी होंगे। फटाफट हम स्टार्ट करते हैं। हेलो ब्रजन सर नमस्कार, हाय पलक, साक्षी और Priyanka ma'am, very very good evening बच्चे। दोस्तों आपको बता दें, जो हमारे नए दोस्त हैं, सबसे पहले क्या करना है कि हम लोग हमेशा ये बात करते हैं कि जो नए दोस्त हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे ताकि आपको लाइव नोटिफिकेशन क्लास की मिलती रहे टाइम टू टाइम यार। ठीक है, तो भाई फटाफट आप कर लो। और जितने भी नए लोग हैं, अगर उनको आपको बता दें, आपको वीडियो को लाइक और शेयर कर लेना है आप सभी लोगों ने, क्योंकि पुराने तो हैं तो सबको पता ही है। अगर आपके पास अड्डा का ऐप, ऐप नहीं है तो ऐप आप इंस्टॉल कर सकते हो, क्योंकि आप जब ऐप इंस्टॉल करते हो तो आपको सारे अपडेट नोटिफिकेशन आपको नोटिफाई होते रहते हैं यहां पर। ठीक है, तो आते हैं यार, स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपको बता दें कि ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फैब से हम लोग का एक बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं हम लोग, चाहे वो क्रेडिट ऑफिसर का हो या फिर आपके IT officer का हो, यानी कि स्पेशलिस्ट या जीबीओ जो भी कह लो। आप इन दोनों बैचेस में कोई सा भी बैच जिसके लिए आप एलिजिबल हो, आप फॉर्म फिल करके और इस कोड, कंपनी कोड के साथ इनरोल करा सकते हो, जिसके ऊपर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट ग्रैब होगा यहां पर। ठीक है, तो आपको कोड याद रखना Y three zero seven code, Bank of India credit officer और IT officer के लिए। और या तो आप बैंक महापैक पर जा सकते हो। बैंक महापैक पर आज आपकी डबल वैलिडिटी है। क्या है? Double validity. डबल वैलिडिटी का मतलब क्या, आप ऐसे समझ लो, अगर आप सिक्स मंथ का ले रहे हो तो सिक्स मंथ आपको एक्स्ट्रा मिलने वाला है, और ट्वेल्व मंथ का ले रहे हो तो ट्वेल्व मंथ आपको एक्स्ट्रा मिलने वाला है उसी सिक्स और ट्वेल्व मंथ के कॉस्ट पे। यानी कि सिक्स मंथ का पे करोगे तो सिक्स मंथ आपको एड ऑन हो जाएगा, ट्वेल्व मंथ का पे करोगे तो ट्वेल्व मंथ आपको एक्स्ट्रा एड ऑन हो जाएगा। यानी कि छह महीने पे बारह महीने और बारह महीने पे चौबीस महीने। और कोड आपको याद रखना, सबके लिए कोड आपको क्या है, Y three zero seven code. इसमें आपको क्या मिलेगा, सभी बैंक के एग्जाम्स, चाहे वो आपके bank of india हो, चाहे वो आपका इंश्योरेंस एग्जाम्स हो, चाहे double O, ADO, pre mains और इंटरव्यू, सब कुछ आपको वहां पर कवर होने वाला है, तो ये देख सकते हो। ठीक है जी हाँ मनीष, इसमें मेरा ही होगा, अब मेरी मेरी ही क्लासेस होंगी डियर। आपको हमने दोस्तों डेली ये बताते हैं कि फॉर्म फिलिंग का डेट आपको याद रखना है, ये सारी चीजें, ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए। और ये आपका exam pattern है। हम सारे क्लास में आपको स्टार्टिंग के जितने भी क्लासेस हैं, हम आपको जरूर ये चीज डिस्कस करते हैं exam pattern के बारे में, ताकि आपका क्या हो, आपको इस चीज के लिए आ, रहे सही। देखो, सबसे कम टाइम में सबसे ज्यादा मार्क्स देने वाला सब्जेक्ट है आप यहां पे ये देख सकते हो 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स 35 मिनट। ये आपका क्वालिफाइंग ही है, ये आपका क्वालिफाइंग है, ये भी आपका क्वालिफाइंग है, यानी कि बस आपको क्वालिफाई होना है, ठीक है। तो आपको इन दोनों सब्जेक्ट में से सबसे ज्यादा मार्क्स गेन करने होंगे क्वालिफाई होने के लिए। तो आपका दोस्तों यही वाला सेक्शन है जो आपको सबसे आराम से आपको नैया पार लगा सकती है। तो इसी के लिए हम आपको अभी से स्टार्ट कर रहे हैं। गाइस आपका यहां पर देख सकते हो आज के जो क्वेश्चन है, नहीं नहीं सुब्रादीप एलआईसी की क्लास होगी मंडे से प्रीलिम्स एग्जाम के बाद। सुब्रा एलआईसी की जो क्लास होगी वो प्री, प्री एग्जाम के बाद होगा दोस्तों, ठीक है, प्री एग्जाम के बाद होंगे डियर, आप वहां पे देख सकते हो। हम बात कर रहे हैं दोस्तों यहां पर what is the full form of NUUP। Guys last year में आपसे ऐसे टर्मिनोलॉजी से क्वेश्चन पॉइंट आउट किए गए थे। तो क्वेश्चन यहां पर यह है कि what is the full form of NUUP। दोस्तों एनयूयूपी का पूरा नाम क्या है? आप यहां पे टाइमर है क्या? नहीं, टाइमर तो नहीं लगाया, आज गड़बड़ हो गया, कोई नहीं। एनयूयूपी का पूरा नाम क्या है? What is the full form of NUUP? ठीक है दोस्तों, आपको जवाब देना है, ऐसे याद रखना, हम आपको बताते चल रहे हैं, आज टाइमर नहीं लगा के लाए हैं, बहरहाल आपको ऐसे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। ये आपके डिजिटल बैंकिंग से क्वेश्चन देखने को मिलता है एनयूयूपी, और यहां पे पलक का जवाब आ रहा है ऑप्शन ई। अच्छा ये होगा, और बाकी के लोग देखो अब यहां पे ध्यान सुनना, एन से हो जाएगा नेशनल, यू यू से हो जाएगा national unified USSD platform, national unified, national unified USSD protocol गलत है, नेशनल यूनाइटेड यूएसएसडी प्लेटफॉर्म ये गलत है, नेशनल यूनाइटेड ये भी गलत है, नेशनल यूनिफाइड यूएसपी ये गलत है। बच्चा क्या, नेशनल यूनिफाइड यूएसएसडी प्लेटफॉर्म, देखो ये फुल फॉर्म है, आपको याद रखना होगा। ये आपका रहा नेशनल यूनिफाइड यूएसएसडी प्लेटफॉर्म। दोस्तों यहां से ध्यान से सुनना है आपको, एन स्टैंड फॉर नेशनल, ठीक है। यूएसएसडी की बात करें, यूएसएसडी का पूरा नाम क्या है? यूएसएसडी का पूरा नाम है अनस्ट्रक्चर्ड, अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री, ऐसे ध्यान रखना, unstructured supplementary service data, unstructured supplementary service data. तो ये आपको याद रखना है यहां से इतनी चीजें, ठीक है। तो यूएसएसडी की बात करें, यूएसएसडी कैसे आप यूज कर सकते हो, तो आपने देखा होगा स्टार नाइन नाइन हैशटैग, आप अपने मोबाइल पर जो आपका बैंक में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर ऐसे करना, स्टार नाइन नाइन हैशटैग जब लगाओगे, ठीक है, तो आपको ये चीजें दिखेंगी, ऐसे लिखेगा यूएसएसडी रनिंग। तो आप अपने मोबाइल पे करके देखना ये यूएसएसडी, तो इसका पूरा नाम है नेशनल, ठीक है, unite unified USSD platform, national unified USSD platform, USSD का पूरा नाम यहां पर है आपका, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, अगला क्वेश्चन ध्यान से सुनना आप लोगों ने, ठीक है, क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, क्वेश्चन मार्क है। ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। आज का जो क्वेश्चन है वो लेवल एक्चुअल बहुत नॉर्मल और बेसिक लेवल है आपका। अगर ऐसे क्वेश्चन आप टैकल कर ले जाते हो तो आने वाले एग्जाम्स में जैसे भी होगा, चाहे वो जो सा, जो, जो, जो भी एग्जाम हो, डजेंट मैटर आपका bank of india की ही बात करें, सारे एग्जाम्स की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे। तो यहां पर क्या है, question mark, service help user in knowing their Aadhaar seeding status with their bank account. यानी कि अगर आपका, आपके बैंक अकाउंट में, ठीक है, मेरी बात ध्यान सुनना, आपका ये बैंक है, ये बैंक है, आपके बैंक अकाउंट में आपका आधार नंबर, ठीक है, आपके अकाउंट में, बैंक अकाउंट में इस कस्टमर का आधार नंबर फीड है या सीड है, इस चीज को पता लगाने के लिए जो एक कह सकते हो यहां पर है एक सर्विस, उस सर्विस को किस नाम से जानते हैं, W A P, Q SAM, N U U P, both A and B या बोथ बी एंड सी। ऐसे क्वेश्चन आपको देखा जा, देखने को मिलेगा जब आप बैंक में सेलेक्ट हो जाते हो, ठीक है, आप बैंक में सेलेक्ट होते हो तो दोस्तों ये आपको ये पता होगा, ये नॉर्मल चीजें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। जब आप कोई बंदा आएगा तो कौन सी सर्विस आप फॉलो करवाते हो, कौन सी सर्विस आप उसको देते हो, किसको, तो जो बंदा आपका बैंक में आधार, अ, सीड है या फीड है उस चीज के लिए, तो दोस्तों वो हो जाएगा आपका क्यू सैम। क्या बन जाएगा, क्यू सैम। उस सर्विस का नाम क्या है, क्यू सैम। क्यू सैम का क्या नाम है, query service on Aadhaar mapper. Query कर रहे हो आप कि आपका आधार आपके बैंक अकाउंट में सीड है या नहीं, तो इसका पूरा नाम क्या है, query service on Aadhaar mapper. क्या नाम होगा, फिर से सुनना, query service on, query service on Aadhaar mapper. तो ये चीजें याद रखना। देखो यहां पे लिखा हुआ है कौन सी सर्विस है, has, uh, service help a user in knowing their Aadhaar seeding status with their bank account. Aadhaar seeding status उनके बैंक अकाउंट में, क्यू सैम, ठीक है, ध्यान रखना। नेक्स्ट पॉइंट, डब्ल्यू ए पी कुछ नहीं है, ठीक है, क्यू सैम है, N U U P, W A P आपको उलझाने के लिए है, फंसाने के लिए है, ठीक है। दीपांजलि पहले आप कंप्यूटर ही पढ़ लो बेटा, आप बैंकिंग छोड़ ही दो, पहले कंप्यूटर पढ़ लो, ज्यादा जल्दी हो जाएगा। अरे कंप्यूटर की क्लासेस चलेंगी, पहले इसको तो देख लो, जो सामने है वो देखना ही नहीं है, ठीक है। हम लोग की यही प्रॉब्लम है बेटा, पहले ये तो देख लो, बैंकिंग चल रही है तो बैंकिंग तो पढ़ लो बच्चे, फिर बाद में कंप्यूटर आप देख लेना। अभी कंप्यूटर हम आपको बता देंगे, कंप्यूटर की क्लासेस अभी हो नहीं रही हैं, अभी होंगी जब ना आपका जब आएगा एग्जाम आपको सामने आएगा तब आप कंप्यूटर कितना है 10 क्लास में कंप्लीट हो जाएगा, मैक्स टू मैक्स 7 क्लास में कंप्लीट, कंप्लीट हो जाएंगे कंप्यूटर। इधर देखो आप, ठीक है, how many digits are there in mobile money identifier. दोस्तों आपने नाम सुना होगा, यहां पर आप हमेशा जानते होंगे एम आई सी आर, आप नाम सुनते होंगे एम आई सी आर का, ठीक है, एम आई सी आर का नाम आपने सुना होगा, ठीक है, आपने नाम सुना होगा I F S C, आपने नाम सुना होगा एम एम I D, एक इसके ऊपर हम लिख देते हैं एम एम I D. अब आपको याद रखना आसान रहेगा, कैसे याद रखना आसान रहेगा मेरी बात समझना। हम अगर हम आपसे क्वेश्चन ये करें कि मेरे भाई आपको ये बताना है कि M I, M M I D और एम आई सी आर और I F S C में ठीक है, कितने डिजिट होते हैं? तो यहां पे क्वेश्चन यही है कि how many digits are there in mobile money identifier. ठीक है, एमएमआईडी का पूरा नाम तो आपको पता है यहां पे। एमआईसीआर का पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम है मैग्नेटिक, ध्यान से सुनना आप लोग, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन। क्या नाम है? Magnetic ink character recognition, magnetic ink character recognition. और इसमें क्या नाम है बेटा, इसका पूरा नाम इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड। क्या नाम है? Indian financial system code, Indian financial system code. तो ये आपको याद रखना है, सी का मतलब ही कोड होता है और इसका पूरा नाम है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन। तो तीन चीजें तो ऐसे क्लियर हो गई, तीन क्वेश्चन ऐसे आ सकते हैं, कोई सा भी क्वेश्चन आ सकता है। अब क्वेश्चन आता है एमएमआईडी कितने डिजिट का होता है? तो दोस्तों आपको याद रखना सेवन डिजिट का होता है, यह आपको याद रखना होगा। जैसे ध्यान से सुनना, याद करना आसान है। एमएमआईडी कितने डिजिट का? सेवन डिजिट का। बोलो कितने डिजिट का? सात डिजिट का। एमआईसीआर कितने डिजिट का? नौ डिजिट का। ध्यान से देखना, अंतर दो दो का चल रहा है, सात डिजिट, सेवन डिजिट, नाइन डिजिट और आईएफएससी कितने डिजिट का होगा? इलेवन डिजिट। सात नौ ग्यारह, सात नौ ग्यारह, ऐसे याद रखना, सेवन नाइन एंड इलेवन, बस याद रखना आसान हो जाएगा। एमएमआईडी सात डिजिट, सेवन डिजिट का है, तो ये ध्यान रखना आप लोगों ने यहां पे, ठीक है। फिर एमआईसीआर कितने डिजिट का है? नाइन डिजिट का है। फिर दोस्तों आईएफएससी कितने डिजिट का है? इलेवन डिजिट का है। क्लियर है यार, यस और नो? ठीक है, एमएमआईडी, एमआईसीआर, आईएफएससी। तो ये एमएमआईडी किसमें यूज, कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि बेटा एमआई, जैसे आप लोग क्या करते हो, हम लोग पूछ लेते हैं क्वेश्चन की अच्छा बड़ा चौधरी बन रहे हो, थोड़ा बताना तो एमआईसीआर ये यूज कहां किया जाता है, ये यूज कहां किया जाता है एमआईसीआर? तो हम कहते हैं जब चेक क्लियरेंस के लिए जाता है तो एमआईसीआर नंबर होना मैंडेटरी है, यानी कि चेक क्लियरेंस के लिए एमआईसीआर नंबर। अच्छा हमने बोला चलो अच्छा आईएफएससी बता दो, तो कहते हैं हम लोग आईएफएससी करते हैं, फंड ट्रांसफर करते हैं, सॉरी हम लोग एनईएफटी करते हैं तो उसमें पैसा भेजते हैं, तो एनईएफटी के थ्रू अगर आप पैसा भेजने जाओगे, आरटीजीएस के थ्रू आप फंड ट्रांसफर करोगे, तो उसमें आपका क्या होना चाहिए? आईएफएस कोड होना चाहिए। क्या होना चाहिए? आईएफएस कोड होना चाहिए। तो यहां पर फंड ट्रांसफर के लिए आईएफएससी और चेक क्लियरेंस के लिए एमआईसीआर। तो और एमएमआईडी किसमें यूज होता है? तो आपको याद रखना है, बोलना है आईएमपीएस में यूज किया जाता है एमएमआईडी नंबर। किसमें यूज किया जाता है? एमएमआईडी नंबर। ठीक है, एमएमआईडी नंबर याद रखना है, किसमें यूज किया जाता है? आईएमपीएस में यूज किया जाता है। बोलो क्लियर है, हां या ना? बताओ भाई, सारी चीजें क्लियर हैं आपकी? तो आईएमपीएस में एमएमआईडी, ठीक है, और फॉर चेक क्लियरेंस के लिए एमआईसीआर, आईएफएससी फॉर एनईएफटी या फंड ट्रांसफर, जो भी कह लो आप। नेक्स्ट पॉइंट, अगला पॉइंट क्या है दोस्तों, ध्यान से सुनना। Which of the following is the slogan of UPI payment, यानी कि यूपीआई का स्लोगन क्या है, यह आपको जवाब देना। आप लोग हमेशा यूज करते हो। आप सपोर्ट पे जाओ आंचल, आपको जब बैंकिंग फाउंडेशन की क्लासेस नहीं मिलती है तो आप सपोर्ट पर जाके बात कर लो बेटा।
यहां से हम कैसे ही बता दें आपको कि क्या मिलेगा आपको, ठीक है। फटाफट जवाब दीजिएगा, क्या होगा, ठीक है। आप लोग सब जानते होंगे, less cash more digital, less cash more digital, less cash more transaction नहीं, लेस अमाउंट मोर डिजिटल, ये अमाउंट है गलत है, less cash flow more digital ये गलत है, लेस सर्कुलेशन मोर डिजिटल ये गलत है, less cash more digital, option E is the correct answer. बोलो क्लियर है, हाँ या ना? सही से बताना, ईमानदारी से बताना, कितने लोगों को पता था यूपीआई का टैगलाइन या स्लोगन? शायद रेयर टू रेयरेस्ट होंगे, ठीक है। तो ये ध्यान रखना आपको, अब इंग्लिश मत चेक करना रेयर टू रेयरेस्ट ऐसे सही बोला कि नहीं, पर हाँ ये ध्यान रखना यूपीआई का टैगलाइन क्या है, तो आपको याद रखना है क्या, लेस कैश मोर डिजिटल। और आज ये सब सच में ही है, ये सच में सही हो गया है। कहां कैश आपके जेब में, अगर आपके पॉकेट में होगा तो मैक्स टू मैक्स आप 500 रुपए रखे होंगे। आप कहीं पेमेंट करने जाते हो तो 500 रुपए कम यूज करके आप ऑनलाइन पेमेंट ज्यादा करते हो। उससे दो तीन फायदे होते हैं। दो तीन फायदे क्या, अगर आपने किसी को पेमेंट किया और उसके बाद 17 रुपए पेमेंट करना आपको, तो 3 रुपए या तो देता नहीं है या तो कुछ टॉफी थमा देगा आपको। अगर ऑनलाइन पेमेंट करोगे तो आप 17 रुपए पे कर दोगे, तो ये फायदा है ना। तो आपको याद करना, less cash more digital is the slogan of UPI. अब बात आती है यूपीआई की, तो बात खत्म तो होगी नहीं, आगे बढ़ेगी। यूपीआई का पूरा नाम क्या है? Unified payments interface. Unified payments interface, ये आपको याद करना, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, ये आपको पता होगा यूपीआई का, ठीक है। तो दोस्तों यूपीआई की बात करें, यूपीआई किसका प्रोडक्ट है, मेन मुद्दे की बात करें, UPI is the product of, किसका प्रोडक्ट है यूपीआई? तो आपको याद रखना भैया सबका माई बाप एक डिजिटल पेमेंट्स के लिए कौन? एनपीसीआई। और इसको लाया किसने? एनपीसीआई किसके द्वारा लाया गया था? आरबीआई के द्वारा। और किस साल में? 2008 में लाया गया था। एनपीसीआई का प्रोडक्ट है यूपीआई। अब मेरी, मेरा क्वेश्चन भाई, अब देखो कहते हैं ना क्वेश्चन की पराकाष्ठा, हमारी सोच, हम लोग कहते हैं ना हमारा मन तो भरता नहीं है। अब क्वेश्चन और दिमाग में खुराफात आएगा, अच्छा अच्छा यूपीआई की बात आई तो सर इसमें मैक्सिमम कितना पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं? पहला क्वेश्चन, मैक्सिमम ट्रांजैक्शन कितना कर सकते हैं विद इन वन डे, एक दिन के ट्रांजैक्शन कितना कर सकते हैं, यह आपको पता है? कितने लोगों को पता है? सही से बताना, एक दिन में कितना पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं मैक्सिमम इन अमाउंट और मैक्सिमम इन ट्रांजैक्शन। एक दिन में मैक्सिमम कितना ट्रांजैक्शन कर सकते हैं और मैक्सिमम कितना पैसा भेज सकते हैं, थोड़ा बताना तो फटाफट जल्दी जल्दी। किसी को आइडिया है? किसी को आइडिया है? एनपीसीआई को आरबीआई ने लाया था 2008 में। किस ईयर में लाया था? 2008, 2008 में। किसने? आरबीआई ने। किसको? एनपीसीआई। और एनपीसीआई का प्रोडक्ट कौन है? UPI, unified payment interface. Clear है यार?
शायद वर्ड यूज नहीं करना R S Patel sir, exactly एक lakh is maximum, uh, in amount, एक लाख अमाउंट में मैक्सिमम है। और दोस्तों maximum transaction in a day, तो अगर हम बात करें तो 20 ट्रांजैक्शन एक दिन में आप कर सकते हो। कितने ट्रांजैक्शन कर सकते हो बच्चे? 20 ट्रांजैक्शन कर सकते हो। गूगल नहीं करो, आप लोग गूगल करोगे तो 2 लाख नहीं, एक लाख पर डे है, ठीक है, एक लाख आप है और आपका maximum transaction in a day तो 20 लाख रुपीस। कितना है दोस्तों? सॉरी 20 लाख करें, माफ कीजिएगा, आ, 20 ट्रांजैक्शंस अगर ट्रांजैक्शन की बात करें तो, ठीक है। इसमें आप कितने, आप, आपका पासकोड क्या होता है, यानी कि हम लोग पिन डालते हैं ना, तो 4 डिजिट से लेके 6 डिजिट का आपका पिन हो सकता है, 4 टू 6 आपका डिजिट का पिन हो सकता है, 4 से 6, ठीक है। ये चीजें ध्यान रखना आप लोगों ने। बोलो हाँ या ना, ये चीजें क्लियर हैं गाइस? अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखो बहुत बेसिक क्वेश्चन है, अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया ये सारी चीजें ना, तो आप टाइम श्योर है, गारंटीड है आपको ये सारी चीजें क्लियर होंगी। भारत सर 10 ट्रांजेक्शन नहीं है सर, आ, ये आपका 20 ट्रांजेक्शन अलाउ है सर, यहाँ पे 20 ट्रांजेक्शन अलाउ है पर डे, ठीक है। Which of the following is not available to depositors of NBFC, ठीक है, एनबीएफसी के जो डिपॉजिटर्स हैं उनके लिए यानी कौन सा, कौन सा, यानी कि इसमें लिखा हुआ है which of the following is not available to depositors of NBFC. NBFC के जो डिपॉजिटर्स हैं उनको क्या नहीं मिल रहा है, क्या नहीं मिलता। अब देखो ध्यान से सुनना, एनबीएफसी की बात करें, एनबीएफसी का पूरा नाम क्या है, तो इसका पूरा नाम है नॉन बैंकिंग, क्या नाम है पूरा, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज। क्या नाम है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज, ठीक है। मेरी बात ध्यान से सुनना, कंपनीज ये किसके अंडर में आया है, तो दोस्तों ये आपका इसका एक्ट है क्या, कंपनीज एक्ट 1956, जो आज में अमेंडमेंट कर दिया गया, 2013 हो गया है, बहरहाल आपको याद था, इसी के अंडर में रजिस्टर्ड होता है एनबीएफसी। रजिस्टर्ड किसके अंडर में होता है, कंपनीज एक्ट 1956, ठीक है। तो अब दोस्तों यहां पे क्वेश्चन क्या है कि एनबीएफसी का जो डिपॉजिटर है किसके अंडर में नहीं आते, लोन एंड एडवांसेस देता है एनबीएफसी? हाँ भाई देता है। इनफैक्ट अभी हम लोन लेने जा रहे हैं तो, तो एनबीएफसी का ऑफर भी आया था, एनबीएफसी लोन देते हैं एग्जैक्टली। गोल्ड लोन, हाँ मुथूट फाइनेंस उसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है भाई, देता है। डिपॉजिट इंश्योरेंस फैसिलिटी देता है या नहीं देता? तो दोस्तों डिपॉजिट इंश्योरेंस फैसिलिटी की बात करें, डिपॉजिट इंश्योरेंस फैसिलिटी क्या होता है, जैसे आपका अकाउंट, आपके अकाउंट में जो पैसा है, आपने अपने अकाउंट में पैसा जमा कर रखा है, कल को वो बैंक, उस बैंक, वो बैंक बैंकरप्ट हो गई, सपोज दिवालिया हो गया वो बैंक, या उस बैंक का लाइसेंस आरबीआई ने कैंसिल कर दिया, उस केस में क्या होगा, उस केस में क्या होगा, क्या आपका पैसा मिलेगा, क्या आपका पैसा मिलेगा? जी हां, आपका पैसा कितने तक इंश्योर है, 5 लाख रुपीस तक आपका पैसा सिक्योर है। बट 5 लाख, आप सोचो आप अपने अकाउंट में 10 लाख रुपए रखे हो और बैंक डूब गया, तो आपका 10 लाख में से 5 लाख तो मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि वहां पर जिम्मेदारी कौन ले लेता है? डीआईसीजीसी। कहता निश्चिंत रहो, तथास्तु, हम बैठे हैं। बाकी के जो 5 लाख रुपए है तो वो चला गया, फिर तो हाय बप्पा हाय माई के अलावा कुछ नहीं मिलने वाला। तो बट अगर आपको यहां पे अगर हम बात करें एनबीएफसी में, एनबीएफसी में अगर आपने डिपॉजिट कर रहे हो, ठीक है, एनबीएफसी डिमांड डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं करता। अभी हम आपको एक्सप्लेन करेंगे, बिल्कुल बेसिक से पढ़ना पड़ेगा आपको इसे, ठीक है। एनबीएफसी कासा में वर्क नहीं करता, राफा में वर्क करता है। वो मैक्सिमम टेन्योर आपका क्या है? 60 मंथ, यानी कि 5 साल। मंथ में आपको मेंशन करना है 60 मंथ। तो आपको 5 लाख रुपए तक अगर बैंक आपका सिक्योर कर रहा है, बट एनबीएफसी में अगर आप डिपॉजिट करते हो तो आपका वो सिक्योर नहीं है। अगर एनबीएफसी पैसा लेके भाग जाता है या दिवालिया हो जाता है तो आपका पैसा सिक्योर नहीं है, यानी कि यही वाला आपका आंसर होगा। क्यों? क्योंकि यहां पे क्वेश्चन क्या है, which of the following is not available to depositors of NBFC. जो एनबीएफसी के डिपॉजिटर्स हैं उनको कौन सी फैसिलिटी नहीं मिलती या क्या नहीं मिलता? तो डिपॉजिट इंश्योरेंस की फैसिलिटी नहीं मिलती, उनको एक रुपए नहीं इनका रिटर्न होगा, ठीक है, ये ध्यान रखना आप लोगों ने। अगर 5 लाख से कम होगा आंचल तो आपको 5 लाख से कम मिलेगा। अब ये थोड़ी ना है कि अगर आपका क्या, ठीक है, ऐसे समझ लो अगर आपके अकाउंट में 15,000 है या फिर 500 रुपए है और आपका बैंक वो बैंकरप्ट हो जाता है, ठीक है, तो आपको थोड़ी ना 5 लाख 500 रुपए की जगह पांच लाख 5 लाख दे देगा। बोला कि जितना लो 500 रुपए सन्नाटा मार के ऐसा समझे, तो 500 रुपए आपको थमा देगा, यानी कि मैक्सिमम है 5 लाख। अगर इसके ऊपर अभी आपका होगा तब भी हम 5 ही लाख देगा वो डीआईसीजीसी। ये चीजें समझना। तो डिपॉजिट इंश्योरेंस फैसिलिटी आपका अवेलेबल नहीं होता एनबीएफसी में, ठीक है। According to accepting public deposit, NBFC can be classified into how many categories, how many broad categories, यानी कि ब्रॉड कैटेगरीज क्या है, ठीक है। तो ध्यान सुनना, according to accepting public deposit, NBFCs can be classified into broad categories. कितने ब्रॉड कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता है, ठीक है, कितने ब्रॉड कैटेगरीज में इसको इस किया जा सकता है, तो फटाफट ध्यान से सुनना। एनबीएफसी देखो, जो पब्लिक डिपॉजिट एक्सेप्ट करती है एनबीएफसी, वो दो प्रकार के, दो टाइप में, दो टाइप में होता है। एक होता है, क्या होता है, एक होता है एनबीएफसी डी, ऐसे याद रखना, एक होता है एनबीएफसी डी, एनबीएफसी डिपॉजिट, और एक होता है एनबीएफसी एनडी, नॉन डिपॉजिट। इसको दो कैटेगरी में कैटेगराइज किया जाता है। तो टू कहां है, हाँ टू यही तो है, option A is the correct answer. जो पब्लिक पब्लिक डिपॉजिट जो एक्सेप्ट कर रहा है, ठीक है, जो पब्लिक डिपॉजिट एक्सेप्ट कर रहा है, हाँ हाँ एग्जैक्टली, सारे बैंक, बैंक आपको पैसा नहीं देगा, बैंक के बिहाफ पर डीआईसीजीसी देगा ऋतिक भाई, deposit insurance credit guarantee corporation वो देगा आपको। बैंक तो चला ही गया, बैंक तो जहां जाना था वो चला गया, वो तो बैंकरप्ट हो गया, दिवालिया हो गया, लाइसेंस कैंसिल हो गया। उसके बदले में डीआईसीजीसी इंश्योर करता है अकॉर्डिंग टू आरबीआई, यानी कि आरबीआई के आरबीआई उसको प्रीमियम पे करता है कि सभी बैंकों के खाते को आपको इंश्योर करना है 5 लाख रुपए से।
ठीक है, चाहे वो आपका एफडी हो चाहे आपका सेविंग हो, कोई सा भी हो, कोई सा भी अकाउंट हो, ठीक है, तो आपको उतना तो 5 लाख रुपए तक आपको रिम्बर्स करेगा वो 90 दिन के अंदर। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट, बीएसबीडीए में डी किसके लिए स्टैंड करता है? In BSBDA D stands for, in BSBDA D stands for, BSBDA में बेटा डी किसके लिए स्टैंड करता है? ध्यान से सुनना, इसका पूरा नाम है, आज हम टाइमर नहीं लाए हैं, कल से हम टाइमर लाएंगे, basic savings bank deposit account, bank deposit account. यहां पे क्वेश्चन क्या है कि बीएसबीडीए में डी किसके लिए स्टैंड करता है? तो गाइस it's deposit. किसके लिए? तो option C is the correct answer. सबसे इजी क्वेश्चन, सबसे निहायत इजी क्वेश्चन। ठीक है, बोलो यस और नो, हाँ या ना? एग्जैक्टली, वेरी गुड, बहुत अच्छे, सुपर गुड। तो डिपॉजिट। अच्छा, बीएसबीडीए कब आया था? बीएसबीडीए कब आया था? तो दोस्तों ये आया था 2012 में। किसका नाम बदल के लाया गया था? नो फ्रिल्स अकाउंट का नाम बदल के लाया गया था। किसका नाम बदल के लाया गया था? नो फ्रिल्स अकाउंट का नाम बदल के लाया गया था बीएसबीडीए। बोलो क्लियर है, हाँ या ना? फटाफट जवाब दो, यस और नो। क्लियर है? नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नो फ्रिल्स कब आया था यह भी ध्यान रखना, नो फ्रिल्स आया था 2005 में। ठीक है, next point, option C is the correct answer. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन चैंपियन आपकी स्क्रीन पर है। How many digits are present? हाय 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 हाय, ये सबसे टफ क्वेश्चन है आज का। बोलो सबसे टफ क्वेश्चन है कि नहीं? जवाब दो, फिर हम आपको एक्सप्लेन करते हैं इसके बारे में। सबसे टफ क्वेश्चन है भाई, हमें लगता है निहायत इजी, इससे इजी कुछ हो ही नहीं सकता। अभी जस्ट हम लोगों ने अपडेट किया इसके बारे में। ठीक है दोस्तों, ये आपका क्या होता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड। अगर आप फ्रेशर हो तो आपको बार-बार बोल रहे हैं, आप लोग देखो एक सिस्टमेटिक वे में एक क्लास को ज्वाइन कर लो और पूरा चीज चट कर डालो। ठीक है, और आपको बता दें मैक्सिमम चीजें आपकी कवर हो जाएंगी, गारंटी है, और इसकी गारंटी हम लेते हैं कि आपका बैंकिंग मैक्सिमम कवर होगा। ठीक है, देख सकते हो इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड। दोस्तों ये तो आपका फुल फॉर्म है। ठीक है, ये कितने डिजिट का होता है? 11 डिजिट का। कितने डिजिट का? 11 डिजिट का। आपने देखा था ना 7 9 11, 7 9 11, तो यहां पे 11 ठोक दिया आपने आंसर, ये तो करेक्ट हो गया। ये चीजें याद रखना है, ध्यान से सुनना। आप ऐसे भी सुन सकते हो, क्या ऐसे S B I N zero one two three four five six, ये चीजें होती हैं। ठीक है, क्या S B I N zero one two three four five six, ये 11 डिजिट हो गए। आप देख लो, कभी-कभी क्वेश्चन मेरे लाल ऐसे भी पूछे जाते हैं, in I F S C, in I F S C Fifth digit stands for, पांचवां डिजिट किसके लिए स्टैंड करता है? तो आपको याद रखना आईएफएससी पांचवां डिजिट क्या होता है? सारे आईएफएससी, सभी आईएफएससी, सभी बैंकों के आईएफएससी में कितने होते हैं? तो दोस्तों आपको याद रखना जीरो। क्या होता है? जीरो, हमेशा जीरो होगा पांचवां डिजिट, ठीक है। आगे के जो चार होंगे ना, ये जो चार आपको आगे के दिख रहे हैं, ये जो चार, ठीक है, ये आपको किसको मेंशन कर रहा है? बैंक को बता रहा है, डिनोट कर रहा है। किसको? तो बैंक को बता रहा है। लास्ट के जो छह डिजिट हैं आपके, ये वाले, ये जो छह डिजिट हैं, ये आपके ब्रांच, जो बैंक है ना, उस ब्रांच का, उस बैंक के ब्रांच का कोड है। क्या है? ब्रांच कोड है ये। बोलो क्या है ये? ब्रांच कोड है। चा-, अंशु चौधरी बेटा आपकी क्लास होगी मंडे से बेटा, प्रीलिम्स एग्जाम के बाद। अंशु वो साढ़े चार से पांच होगी बच्चे आपका, ठीक है। तो ये चीजें याद रखना। IFSC Indian financial system code, ठीक है, S B I N zero one two three four five six. आगे का जो चार डिजिट होगा वो बैंक को मेंशन करता है, कौन सा बैंक है। पांचवा क्या होगा? वो जीरो होगा, और लास्ट के जो छह डिजिट होते हैं वो ब्रांच कोड होते हैं। बोलो ये चीजें क्लियर है। और आईएफएससी किसके लिए होता है? फॉर फंड ट्रांसफर। आपको पैसा हस्तांतरित करना है एनईएफटी आरटीजीएस के थ्रू, तो आईएफएससी आपको अपडेट होना चाहिए। बोलो हां या ना, बोलो यस और नो। क्लियर है यार? बहुत बेसिक चीज है, बहुत आसान तरीके से आप अपडेट कर सकते हो। देखो ये बेसिक क्वेश्चन है आपके क्वेश्चन। देखो लास्ट टाइम भी यूपीआई से क्वेश्चन आया था, ठीक है, आपसे क्वेश्चन आप बहुत बेसिक क्वेश्चन आएंगे यार। क्रेडिट ऑफिसर का नॉर्मल क्वेश्चन आपको देखो ये पीजीडीबीएफ वाला है तो इनको उस हिसाब से आपको रखना भी होगा, तो आपका जो क्वेश्चन होंगे बहुत बहुत अच्छे वाले आएंगे, बहुत बहुत कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट पॉइंट, ये जवाब दो। What is the interest rate that bank has to pay the customer as compensation if the credit is delayed to beneficiary account, or if there is any delay it is returning the transaction to the originator in case of NEFT? यानी कि आपने अपने पापा या भाई के अकाउंट में एनईएफटी किया पैसा, ठीक है, या फिर आप अर्जेंट कहीं पैसा भेजना था, आपने पैसा भेजा और जो, जो बेनिफिशियरी है उसके अकाउंट में पैसा क्रेडिट नहीं हुआ, उस हिसाब से, उस, उस लिहाज से अगर हम बात करें तो ओरिजिनेटर जिसने पैसा भेजा है उसके अकाउंट में किसकी बिहाफ पर पैसा बैंक इंटरेस्ट के साथ वापस करेगा, क्या होगा, यानी कि एज अ पेनाल्टी यहां पर बात की जा रही है। यहां पे क्वेश्चन, यदि लाभार्थी के खाते में क्रेडिट में देरी होती है या एनईएफटी के मामले में लेन देन को प्रवर्तक को वापस करने में कोई देरी होती है, सपोज that हमने एनईएफटी किया किसी के अकाउंट में, वहां पे ना पहुंच के वापस से मेरे अकाउंट में आया, लेकिन आया तो ठीक है, आया तो फंस गया मैटर, वो पांच से सात दिन, आठ दिन, दस दिन बाद ना तो उसके पास गया ना तो मेरे पास आया। उस केस में बैंक को मुआवजे के रूप में ग्राहक को कितनी ब्याज दर का भुगतान करना पड़ता है? एग्जैक्टली बैंक लाइबल है, हमको ब्याज के साथ एज अ पेनाल्टी उसके ऊपर लगना, पेनाल्टी लगता है और बैंक उस पेनाल्टी के साथ हमें पैसा वापस करेगा। तो दोस्तों आपको याद रखना है repo rate plus two percent, repo rate plus two percent, जो रेपो रेट चल रहा है वर्तमान समय में वो प्लस दो परसेंट और लगा के बैंक हमको वापस करेगा अगर पैसा ट्रांसफर नहीं कर रहा उसके अकाउंट में या फिर हमारे, उस केस में बैंक रेट प्लस टू परसेंट, ये ध्यान रखना आप लोगों ने। क्लियर है यार? ये ध्यान, ये सॉरी बैंक रेट बोल रहे हैं, माफ कीजिएगा, रेपो रेट प्लस टू परसेंट, क्षमा चाहते हैं, it's repo rate plus two percent यार। ओके, नेक्स्ट पॉइंट तो कुछ नहीं है। तो गाइज I hope कि आपको ये सेशन मजेदार लगा होगा, कुछ सीखने और कुछ जानने को जरूर मिला होगा। तो गाइज आपको बता दें आपके ऐसे प्रैक्टिस क्वेश्चंस चलते रहेंगे daily IDBI bank of India के रिगार्डिंग। और गाइज वन मोर थिंग, एक चीज और आपको बता दें कि आप लोगों का ये बैच हम बिल्कुल सेम यहाँ बैंकिंग भी आपको कवर कराएंगे। बैंकिंग का डेडिकेटेड वे में जो ऐसे आपके एग्जाम में देखने को मिलता है, bank of India last time पे हमने bank of india से डिस्कस किया था हम लोगों ने, तो बहुत अच्छा खासा रिस्पॉन्स रहा, इनफैक्ट बहुत सारे करंट के क्वेश्चन देखने को भी मिले। तो आप देख सकते हो, जुड़ सकते हो आप इसके साथ। तो गाइज आपको कोड याद रखना है वाई थ्री जीरो सेवन कोड, ठीक है। ये कोड आपको दिख रहा है ना, यहाँ पे ये कोड लगा के ज्वाइन कर सकते हो दोनों कोर्स को, ठीक है। या तो दोस्तों आज मैं बैंक महापैक के ऊपर डबल वैलिडिटी है, क्या है, डबल वैलिडिटी है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। और इसके लिए मतलब क्या, अगर आप सिक्स मंथ का ले रहे हो तो सिक्स मंथ आपको एक्स्ट्रा एड ऑन हो जाएगा, यानी कि छह महीने के पैसे पे करोगे तो आपको बारह महीने मिलेंगे, और अगर आप बारह महीने का पे करते हो तो आपको चौबीस महीने ग्रैब होगा। यहां पर आप देख सकते हो, हम आपको दिखा देते हैं आप कैसे इनरोल करा सकते हो इसमें, ठीक है। सबसे सिंपल वे में आप यहाँ पे देखना, हम आपको लेके जाते हैं सीधे, आपको जाना है adda247 डॉट कॉम पर, बिल-, बिल्कुल कुछ इस तरह से खुल के आएगा, ठीक है। आप पहले बैंक महापैक दिखा देते हैं। अगर आपको बैंक महापैक, सुनना मेरी बात, आप सभी लोग देख लो, जिनको कंसर्न है, जिनको आगे तैयारी करनी है, जिनका दो हज़ार तेईस लक्ष्य है या जिनको दो हज़ार तेईस में एक्चुअल कुछ करके गुजरना है, तो आपको बता दें, ठीक है। तो यहां पर आपका क्या होगा, अगर आप बैंक महापैक में हो तो आपको मेरी सारी क्लासेस मिलेंगी, चाहे वो स्टैटिक जीके हो, चाहे वो banking awareness हो, चाहे वो करंट अफेयर्स की क्लास हो, चाहे मेरे फाउंडेशन हो, चाहे मेरे डेडिकेटेड बैच ही क्यों ना हो, वो सब कुछ मिलेगा यहां पर, ठीक है। महापैक में आप जाते हो तो डबल वैलिडिटी दिख रही है, आप कोई सा भी महापैक देख लो, चाहे अगर आप बैंक एसएससी रेलवे के लिए जा रहे हो तो अड्डा का महापैक है, अगर आप महापैक विथ बुक किट जाते हो तो ये है आपका। तो महापैक नॉर्मल हम देख लेते हैं, देखो यहां पे लिखा हुआ है twelve plus twelve month, six plus six month, तो सिक्स प्लस हम सिक्स मंथ मंथ वाला लेते हैं, सिक्स प्लस सिक्स मंथ यानी छह महीने लेते हो, छह महीने एक्स्ट्रा अवेलेबल होगा। और आपको कूपन कोड लगाना है यहां पर वाई तीन सौ सात, थ्री जीरो सेवन, वाई थ्री जीरो सेवन, और इसको अप्लाई कर देते हो तो थ्री टू एट एट का हो जाएगा। तीन हजार दो सौ अट्ठासी रुपए में आपको एक साल का सारी क्लासेस मिलेंगी आपको, ठीक है। एक साल में सारी क्लासेस आपको अवेलेबल हो जाएंगी। यहां पर आपको बता रहे हैं, ये कोड आप देख लेना, ठीक है, ये कोड आप लगा सकते हो इस कोड के ऊपर 3288 में। इनफैक्ट अगर आपके पास अड्डा का ऐप होगा ना, ये आपका 3000 के अप्रॉक्स हो जाएगा। यहां पर प्राइस और ड्रॉप हो जाएंगे, एक या दो परसेंट और कम हो जाएगा, कॉइन्स लेस हो जाते हैं वहां पर, ठीक है। तो ये देख सकते हो आप लोग, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या है आपके लिए, दूसरा ऑप्शन है, अगर आप सीधे बैच में एनरोल कराना चाहते हो आपके पास भी उसका भी ऑप्शन है। अगर आप जैसे bank of india में जा रहे हो, bank of india के लिए बैच के लिए जा रहे हो, जैसे आपका ये बैच है ना, आपका आईटी ऑफिसर या क्रेडिट ऑफिसर का, क्रेडिट ऑफिसर के लिए जाते हो तो 4 टाइम 9 अमाउंट शो कर रहा है, इतना देखना ही नहीं आपको, ठीक है। 4 टाइम 9 यहां पर जाना वही चीज, और कूपन कोड आपको अप्लाई करना है। कूपन कोड क्या है, वाई थ्री जीरो सेवन, और इसको अप्लाई कर देते हो, देखो 2299 का हो रहा है क्रेडिट ऑफिसर का। आप नंदिनी अभी ट्रिकी स्टैटिक का बैच आ रहा है बेटा, वहां से ज्वाइन कर सकते हो आप, ट्रिकी स्टैटिक है वो, उसे ज्वाइन कर सकते हो बच्चे आप, ठीक है। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो ये आपकी क्लासेस हैं यहां पर जो आपको डबल टू डबल नाइन का। अब इसमें आप सबसे सूटेबल होगा आप महापैक ले लो, डबल वैलिडिटी है, आपको 1000 और लगाता है, पूरी साल भर के लिए सारी क्लासेस करोगे। आरबीआई असिस्टेंट मिल जाएगा आपको, आ, आपके, आपके जितने भी bank of, bank of India का दोनों class, credit officer IT officer दोनों क्लास जो भी आपका है, क्योंकि दोनों एग्जाम तो सेम पैटर्न पर है, ठीक है। या फिर आपका आने वाला जो ईएसआईसी भी आने वाला वो भी मिलेगा आपको, हम लोगों की फाउंडेशंस भी मिलेंगी, हम लोग के इंडिविजुअल क्लासेस भी मिलेंगे, करंट अफेयर्स के भी क्लासेस मिलेंगे आपको पूरे साल भर का, दिसंबर तक का करंट अफेयर महीने महीने होगा आपका, वो चीजें भी आपको अवेलेबल होंगी। तो thank you guys, have a great day. आप सभी अपना ख्याल रखिएगा, कल हम फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए दोस्तों राधे राधे, महादेव आप सभी। और रात 12 बजे वाली क्लास अगर कर रहे हो तो वहां भी आप जुड़ सकते हो, वहां पर भी हम लोग आपका स्पेसिफिक टॉपिक डिस्कस करते हैं। जैसे आज हम लोग आईएमपीएस लेके जा रहे हैं वहां पर, और आज आईएमपीएस डिस्कस करेंगे 20 से 25 मिनट, रात 12 से 12:30 के बीच में, ठीक है। तो थैंक यू दोस्तों, love you to all, have a great day, Mahadev, Radhe Radhe, good night, bye bye. अभी एडवांस में गुड नाइट, ठीक है।